नमस्कार साथियों, जैसा कि आपको रिक्वायरमेंट थी परीक्षा अध्ययन 2023 कक्षा आठवीं के लिए विज्ञान के सब्जेक्ट की, तो यहाँ पे हम जो है विज्ञान के सब्जेक्ट की शुरुआत करेंगे परीक्षा अध्ययन 2023 में, और अध्याय नंबर एक से हम बात करेंगे। देखो अध्याय नंबर एक आपको क्या दिया है, फसल उत्पादन एवं प्रबंध। क्या दिया है, फसल उत्पादन एवं प्रबंध। तो यहाँ से जो अध्याय नंबर एक के ऑब्जेक्टिव्स है वो आपको यहाँ से नोट कर लेने हैं, पढ़ लेने हैं। धान एवं मक्का की फसल है तो आपको यहाँ से बता देनी है। रही बात इसके आंसर्स की, तो यहाँ से आपको आंसर्स नोट कर लेना है। जैसे पहले का बी वाला पॉइंट बताया है तो खरीफ की फसल हो जाएगी, दूसरे का बी बताया है तो सीड ड्रिल कृषि यंत्र किसके, तो सेकंड का हो जाएगा। ठीक है, हम डिस्कस करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर की। तो क्वेश्चन आंसर की हम बात करते हैं तो सबसे पहले हमें दिया है फसल किसे कहते हैं। क्या दिया है, फसल किसे देते हैं। किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर उगाए जाने वाले पौधे फसल कहलाते हैं। मतलब कि एक, मतलब जैसे कि एक स्थान है, ठीक, उस पर बड़े पैमाने पर मतलब कि बहुत सारे पेड़ पौधे आपने उगा दिए हैं, तो इसको हमने क्या नाम दे दिया है, तो इसको नाम दे दिया है फसल। क्या नाम दे दिया है, फसल। ठीक, आगे बताया है फसल का वर्गीकरण किस आधार पर किया जाता है, प्रत्येक वर्ग का नाम लिखकर दो दो उदाहरण दीजिए। देखो फसल का वर्गीकरण वैसे तो जायद की फसल है ना, रबी की फसल, खरीफ की फसल होती है, लेकिन मुख्य रूप से एक होती है रबी की फसल, एक होती है खरीफ की फसल। अब जो रबी की फसल है जैसे गेहूं, चना, मटर है ना, इस टाइप की जो ठंड के दिनों में जो बोई जाती है ना फसलें, उन्हें बोलते हैं हम रबी की फसलें। अब खरीफ की फसल जो बारिश के टाइम पे धान, मक्का, ज्वार, बाजरा है ना, आप ये भी लिख सकते हैं यहाँ पे, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है ना, बाजरा वगैरह, ठीक है। तो ये आपके खरीफ की फसल हो जाएगी। ठीक है गाइस, आगे बताया है हरे पौधे अपना भोजन किस प्रकार संश्लेषित करते हैं। तो हरे पौधे अपना भोजन सूर्य के प्रकाश, वायु और मिट्टी से प्राप्त करते हैं, याद हो जाएगा। खरपतवार फसलों को किस प्रकार नुकसान पहुंचाते हैं, तो खरपतवार जल, पोषक, जगह और प्रकाश की स्पर्धा कर फसल की वृद्धि पर विपरीत प्रभाव डालते हैं। जुताई किसे कहते हैं, मिट्टी को उलटने पलटने और पोला करने की प्रक्रिया जुताई कहलाती है। थ्रेसिंग किसे कहते हैं, फसल में से दानों को भूसे से अलग करना थ्रेसिंग कहलाता है ना। मिट्टी में रहने वाले केंचुए एवं सूक्ष्मजीवों को किसानों का मित्र क्यों कहा जाता है, तो मिट्टी में रहने वाले केंचुए और सूक्ष्मजीव मिट्टी को पलट कर पोला करते हैं तथा ह्यूमस बनाते हैं ना, इसलिए इन्हें किसानों का मित्र कहा जाता है। पशुपालन किसे कहते हैं, खाद्य पदार्थ देने वाले पशुओं को उचित भोजन व्यवस्था, आवास और उनकी देखभाल करना पशुपालन कहलाता है। सीड ड्रिल यंत्र द्वारा बुआई करने से क्या लाभ है, है ना, तो इससे बीज समान दूरी और गहराई पर रहते हैं तथा मिट्टी द्वारा ढक जाते हैं ना। अगला है धान को वर्षा ऋतु में क्यों उगाते हैं, तो धान को में धान को उगाने के लिए बहुत अधिक पानी की आवश्यकता होती है, इसलिए इसे वर्षा ऋतु में उगाया जाता है। देखो धान का मतलब होता है चावल, क्या होता है, चावल।
यहाँ से आप लघु उत्तरीय के क्वेश्चन देख सकते हैं, नोट कर सकते हैं आप यहाँ से, ठीक है। जैसे खाद देने वाले फसल, खाद देने से फसलों को क्या क्या लाभ मिलते हैं, तो यहाँ पे सब बताए गए हैं आपको क्या क्या लाभ मिलते हैं। आपको ये भी लिख लेना है, काटा हुआ है तो भी, ठीक है। ये तो बच्चों को जब पढ़ाया जाता है तो समझाया जाता है। सेकंड क्वेश्चन है, पौध पौधशाला में नर्सरी छोटे छोटे थैलों में क्यों रखे जाते हैं, ठीक है। तो आप इसे भी नोट कर लीजिए। इसके बाद हम बात करते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन है उर्वरक और खाद में क्या अंतर है, तो ये आपको सामने दिया हुआ है, ठीक। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह है, सिंचाई की ड्रिप तंत्र विधि लिखी है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच है आपका, यदि गेहूं को खरीफ ऋतु में उगाया जाएगा तो क्या होगा, चर्चा कीजिए, ठीक। उसके बाद क्वेश्चन नंबर छः है, फसल को बोने से पूर्व आप स्वस्थ बीजों का चयन किस प्रकार करेंगे, तो है ना, तो कैसे करेंगे, तो पहले उनको पानी में डाल देंगे, जो बीज स्वस्थ और अच्छे होंगे वो भारी होने के कारण पानी में बैठ जाएंगे, मतलब तली में बैठ जाएंगे, और जो बीज मतलब जो मतलब ख़राब होंगे ना वो क्या होंगे कि मतलब वो ऊपर तैरने लग जाएंगे, ठीक है। निराई और गुड़ाई से फसलों से क्या लाभ है, ठीक है। फसल के भंडारण से पूर्व धूप में सुखाना क्यों आवश्यक हो जाता है, खेत में लगातार फसल उगाने से मिट्टी पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, ठीक है। अगला आपको दीर्घोत्तरी प्रश्न बताया है, खरपतवार क्या है, हम उनका नियंत्रण कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा। उसके बाद हमको दिया गया है अगला, अगला क्या बताया है, क्वेश्चन नंबर सेकंड, सिंचाई के पारंपरिक तरीकों के नाम लिखिए, ठीक है। सिंचाई करने के, तो ये जैसे क्या होता है, कुएं, झीलें, नहरें है ना, ये सारी जो चीज़ें होती हैं इनसे हम पानी ले लेके खेतों तक पहुंचाते हैं, इन्हीं को हम बोलते हैं सिंचाई। सिंचाई को देखो अपनी लैंग्वेज में बोलते हैं पानत, क्या बोलते हैं, पानत करना, ठीक है। ये हो जाएगा मोट घिरनी है ना, चेन पंप, ढेकली, रहट, उत्तोलक तंत्र है ना, इन तरीकों से अगर आपको समझ में नहीं आते हैं तो आप एक काम करिएगा, आपका जो क्रोम ब्राउज़र होता है उस पर आप इसको डाल दीजिएगा, तो इनके बहुत सारे पिक्चर्स आ जाएंगे, पिक्चर्स देख के आपको समझ में आ जाएगा हाँ यार ये ऐसा होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू आपको दिया है, जल की कमी वाले क्षेत्रों में सिंचाई की किस विधि का प्रयोग किया जाता है, विधि का नाम लिखकर चित्र बनाइए। देखो जल की कमी वाले क्षेत्रों में सिंचाई के लिए छिड़काव यंत्र विधि का प्रयोग किया जाता है, यह जल संरक्षित करने वाली सिंचाई की विधि है, ठीक है। इसका चित्र कहाँ है, तो चित्र वन पॉइंट वन का, तो देखो अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखो ये छिड़काव विधि है जो आपकी किताब में आपको मिल जाएगी वैसे तो, और नहीं तो आप यहाँ से भी इसे बना सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन है सिंचाई क्या है, तो पानत की बात हो रही है यहाँ पे कि पानत क्या होती है, तो आप काफ़ी अच्छे तरीके से बता सकते हैं ये, है ना। तो उसके बाद हम देखते हैं मिट्टी को पोला करना और पलटना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, काफ़ी ज़्यादा चांसेस है इसके आने के। मतलब मिट्टी को पोला करना और पलटना क्यों आवश्यक है, तो मिट्टी पोली मिट्टी में वायु अधिक गहराई तक जा सकती है, इसलिए पोली मिट्टी में गहराई में धसी जड़ें भी सरलता से श्वसन कर सकती है, ठीक। मिट्टी को पलटने और पोला करने से पोषक तत्व ऊपर आ जाते हैं, पौधे इन पोषक तत्वों का उपयोग करके कर सकते हैं। पोली मिट्टी केंचुआ और सूक्ष्म जीवों की वृद्धि करने में सहायक होती है, क्योंकि ये मिट्टी को और पलटकर पोला करते हैं और ह्यूमस बनाते हैं, अतः मिट्टी को पोला करना और पलटना आवश्यक होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इजी लैंग्वेज में भी लिखा गया है, आपसे हो जाएगा ये, ठीक है। आप यहाँ से नोट करके याद कर लीजिए ना।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर चार, मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन कौन से तरीके उपयोग में लाए जाते हैं, विस्तार से बताइए। मतलब मिट्टी की जो उर्वरता बढ़ाने के लिए तो खरपतवारों को हटाना, मृत जीवाणु की संख्या में वृद्धि करना है ना, उर्वरक के स्थान पर जैविक खाद का उपयोग करना, इस टाइप से। लास्ट क्वेश्चन है आपके आज का, खेत में लगातार फसल उगाने से मिट्टी पर क्या प्रभाव पड़ता है? क्या बताया, खेत में लगातार फसल उगाने से मिट्टी पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो ये है आपके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो है विज्ञान में आंसर। उम्मीद है आपको समझ में आ रहे होंगे। आप इसे नोट कर लीजिए अच्छे तरीके से, नोट्स बना लीजिए, सारे क्वेश्चन को अच्छे तरीके से याद कीजिए। याद करने की ज़रूरत भी नहीं है, आप एक एक दो दो बार इन्हें पढ़ेंगे अच्छे तरीके से तो याद हो जाएंगे। और अगर आपको कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट में उस क्वेश्चन को पूरा लिख के सेंड कर दीजिए, या फिर ऐसा लिख दीजिए कि लघु का दूसरा, लघु का पहला हमें समझ में नहीं आया है, तो मैं उसका आंसर जो है स्पेशली लिख के अगले वाले चैप्टर के साथ समझा दूंगा। ठीक है गाइस, जितने आप क्या करिए इनको पढ़िए और क्या समझ में नहीं आता है वो मुझे सेंड कीजिए। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.